नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Chamatkari Totke में। इस चैनल में हम आपके लिए लेकर आते हैं बहुत सारे chamatkari totke, असरदार उपाय, कुछ ऐसी रोचक बातें जो जुड़ी होती हैं वास्तुशास्त्र, धार्मिक ज्ञान, व्रत पूजन विधि और भारतीय देवी देवताओं से। दोस्तों, यही हम आपको आपकी सारी परेशानियों का समाधान भी देते हैं। तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए Chamatkari Totke को और क्लिक कीजिए बेल आइकन पर, जिससे की आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा। दोस्तों, आप हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि विभिन्न धर्मों में धरती के अंत के बारे में की गई भविष्यवाणी क्या है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि धरती का अंत कब होने वाला है तो हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि बहुत सारी भविष्यवाणियां हुई हैं जो बताती हैं कि प्रलय का दिन, सर्वनाश या धरती के अंत के समय के बारे में। दुनिया के लगभग सभी धर्मों में ये लिखा है कि एक दिन धरती का अंत होगा। ये अलग बात है कि हर धर्म एक ही तरह से समय की समाप्ति नहीं देखता। सवाल ये उठता है कि क्या सचमुच दुनिया खत्म हो रही है? सितंबर दो हज़ार बारह में धरती के खत्म होने की अफवाह चली थी, मगर ये सच साबित नहीं हुई। माया सभ्यता में साल दो हज़ार बारह में धरती के अंत की बात कही गई थी, वो भी सच साबित नहीं हुई। आइए जानते हैं कि अलग अलग धर्मों में क्या कहा गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं ईसाई धर्म की। इसमें लिखा गया है, अकल्पनीय परिस्थितियों में पृथ्वी के चारों ओर विनाश और मौत होगी। ऐसी कई चीजें होंगी जो दुनिया के विनाश की पहचान बनेंगी और धीरे धीरे धरती को बर्बाद करने की दिशा में आगे बढ़ेंगे। जैसा कि रिविलेशन नाम की किताब में वर्णन है, जीसस क्राइस्ट के दूसरे पुनरुत्थान के समय तक अंतिम जानवर या बुराई पृथ्वी से मिटा दी जाएगी। इसे जजमेंट डे भी कहा जाता है, जब अंत में ईश्वर का राज पृथ्वी पर शुरू होगा। इस्लाम धर्म। दोस्तों, मसीह अद दजाल नाम का एक झूठा खुद के ईश्वर होने का दावा करेगा। उनकी दाईं आंख अंधी होगी और वो अंगूर की तरह दिखेगी। हालांकि असली अनुयायी उसकी बात पर विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन अन्य लोग उस मसीह का अनुसरण करते हुए उसके तथाकथित स्वर्ग की ओर चल पड़ेंगे, जो वास्तव में नर्क होगा। इससे पहले अन्य लक्षण भी दिखाई देंगे और वो भयावह होंगे। मृत्यु और विनाश का ये दौर तब समाप्त होगा जब ईसा चौथे आसमान से मसीह अद दजाल को मारने के लिए लौट आएंगे। हालांकि इसके बारे में अन्य कहानियां भी हैं, लेकिन सबसे लोकप्रिय ये है। सभी कहानियों में जो आम बात है वो ये कि ईसा का अवतरण होगा, जो बुराई को खत्म करके इंसानों के लिए अच्छा राज्य बहाल करेंगे। इसके बाद बात करते हैं यहूदी धर्म की। एसेंस कम्युनिटी ने कई दस्तावेज छोड़े हैं। इसमें मौजूदा बुराई के बीच युद्ध की बात की गई है और यहूदी साम्राज्य के स्वर्णिम युग के आने के बारे में कहा गया है। ये युद्ध दोनों के बीच ट्रांजिशन के चरण के रूप में काम करेगा। आम मत है कि ईश्वर खुद इंसानों की दुनिया में हस्तक्षेप करेंगे और फैसला करेंगे कि क्या सही है और क्या गलत। हालांकि धरती के अंत की बात सार्वभौमिक नहीं है। कुछ अन्य लोग धरती के अंत की बात को स्वीकार नहीं करते हैं। इसके बाद बात करते हैं हिंदू धर्म की। दोस्तों, हिंदू धर्म में समय को चार युगों में बांटा गया है। वर्तमान में चौथा और अंतिम युग यानी कि कलयुग चल रहा है। भ्रष्टाचार से भरे इस युग के समाज में नैतिकता की गिरावट होगी, साथ ही ढोंग और झगड़े बढ़ेंगे। हिंदुओं का मानना है कि समाज में धीमी गिरावट होगी और लोग विकास के रास्ते में तब तक वापस लौटने की स्थिति में नहीं होंगे जब तक वे पेड़ की छाल पहनना नहीं शुरू कर देते। ये मानव जाति के विनाश की शुरुआत होगी। तब भगवान विष्णु के दसवें अवतार कल्कि का धरती पर जन्म होगा। वो दुनिया में अच्छाई को स्थापित करने के लिए बची हुई पवित्र आत्माओं के साथ बुराई से लड़ेंगे। इसके अलावा वो लोगों के मन को स्वच्छ कर देंगे। ये मानव की एक नई जाति को जन्म देगा जो बेहतर होगा और मानवता का शासन स्थापित होगा। तो दोस्तों, ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको बताई धरती के अंत के बारे में बहुत सारी भविष्यवाणियां। अगर आपके पास भी ऐसी ही कोई रोचक जानकारी है तो उसे हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए। जुड़े रहिए Chamatkari Totke के साथ। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।